तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का बह। बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर आज की सी वीडियो में हम लोग एक बार फिर से Drafsman Mechanical Trait के Practice Set 2 को Discuss करने वाले हैं इस Practice Set 2 में हम लोग कुछ important amongst EQ objective questions को Discuss करेंगे जो की आपके ITI, CTI के साथ-साथ सभी तरह के टेक्निकल परिक्षाओं के लिए महत्पून होने वाली है दोस्तो मैं Draftsman Mechanical Trade के लिए लगातार वीडियो लेकर के आ रहा हूँ इससे पहले मैं दो वीडियो और अप्लोड कर चुका हूँ जहां हमने इसके practice state 1 और इसके introduction के बारे में जाना था इसी तरह की वीडियो उसको सबसे पहले देखने के लिए आप लोगों से उम्मीद करेंगा कि आप लोग चनल को subscribe करेंगे और bell icon प्रेस करेंगे तो चलिए discuss करते हैं हम लोग है Draftsman Mechanical Trade के practice state 2 को और ये question number 16 से start होगा इससे पहले question number 15 तक हमने practice state 1 में discuss कर लिया था तो question number 16 है जब एक वस्तू सवरूप होती है तो इसका पूर्ण section view बनाना आवश्यक नहीं होता है इस परिस्थिती में यानि कि when the object is symmetrical it is not necessary to create a complete sectional view what type of sectional view is opposite in the situation यानि कि in this situation इस परिस्थिती में कौन सा view जो है वो बनाना वश्यक नहीं है तो इसका सिधा सैंसर होगा question number 16 का option number C यानि removed section और आप इस figure से removed section को अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे और जब मैं sectioning का video लेकर किया हूँगा तो वहाँ मैं इसको अच्छी तरीके से define करूँगा वहराल ये वीडियो दा लंबी न हो जाए इसलिए हम लोग सिर्फ इसके questions और इसके options को ही discuss करेंगे इस वीडियो में question number 17 है the amount of variant permitted from the specified dimension in the manufacturing of a part is called यानि एक भाग के निर्माण में निर्माण के दोरान किसी विशिष्ट विवांकन से आग्यापती विविद्टा की मातरा dash कहलाती है क्या कहलाती है इसका सिज़ा से अंसर होगा option number B allowance ठीक है question number 17 का सही अंसर हो जाएगा option number B यानि allowance question number 18 है whole diversion is represented by यानि छिद्र विचलन को dash से वेक्ट किया जाता है किस से वेक्ट किया जाता है तो आप लोगों ने whole diversion को पढ़ा होगा कि इसे हम लोग capital letter से represent करते हैं और soft को हम लोग small letter से represent करते हैं तो 18 नमबर का सही उत्तर क्या होगा option number B question number 19 देखते हैं as per BIS number of fundamental deviations are dash यानि कि BIS के अनुसार मूल भूत वीचलनों की संख्या क्या है तो जो वीचलनों की संख्या है वो option number B यानि कि 30 है as per BIS question number 20 देखेंगे key is a typical example of dash यानि key dash का एक जटिल उधारन है तो दोस्तों ये limit fit and tolerance से ये question पूछा गया है इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा transaction fit यानि 20 number का सही उत्तर होगा option number C मैं जल्दी fitting के उपर भी proper video ले करके आऊंगा जहां हम लोग इसको भी विश्तार से समझेंगे इसलिए आप लोग चनल के साथ बने रहिएगा और चल चलिए question number 21 पे चलते है the perk are valleys caused by machining cutting operation is dash यानि machining cutting के operation के कारण उत्पन शिर्स और गर्थ गर्थ dash कहलाते है क्या कहलाते है इसका सहत्तर हो जाएगा very nice यानि option number A question number 22 देखते है which of the following type of friction is generated in general bearing without lubricant यानि कि इस नेहक के अभाओं में general bearing में निमलिकित में से किस प्रकार का घर्षन उत्पन होता है तो यहाँ पे हो जाएगा sliding friction यानि कि sliding घर्षन जो कि A number इसका सही उत्तर है question number 23 है why lubrication is necessary in the bearing bearing में इस नेहक क्यों अवश्यक है दोस्तों जैसा कि पता होगा आपको कि जब दो मशीने आपस में घिस्ती है तो वहाँ पर friction पैदा होता है और उसी friction को कम करने के लिए अम लोग इस नेहक का उपयोग करते हैं ताकि machine की जीवन आउदी में विर्दी हो सके यानि तेस नमबर का सही उत्तर होगा option number A life of machine increase चली question number 24 को देखते है which of these pipes are used for carrying water gases and steam from one place to another यानि कि निमलिकित में से कौन से pipe, gel, gas और वास्फ को एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक ले जाने यह तो परियोगत होता है इसका सीरा sensor होगा cast iron pipe यानि कि धलबा लोगा pipe जो की option number A में दिया गया है question number 25 देखेंगे elbow is used to connect pipe dash elbow pipes को dash संयोजित करने हित्व परियोगत होते है तो elbow जो है वो दिखने में कुछ इस तरह के होते हैं जो कि 90 डिग्री और 45 डिग्री पर जो pipelines है या किसी वी तरह की जो connection है उसको जोडते हैं उसको joint करते हैं इसलिए इसका सही उतर होगा option number A at an angle किसी कोण पर यानि किसी कोण पर क्या करता है उसको दो pipe को connect कर सकता है elbow question number 26 है which hand tool is used for mixing to temper molding sand molding sand की mixing और temper it to कौन सा हस्त औजार परियोग किया जाता है तो question number 26 का सही उतर यहाँ पर हो जाने वाला है option number A यानि कि show well और show well का जितर आप अभी देख पा रहे होंगे और आप सभी को बता दें कि molding sand की उपर sonu sir की वीडियोज हमारे चनल पर अभी लेवल है जिसे आप description में जाकर के भी देख सकते हैं इसके अलबा question number 27 देखेंगे the top part of molding box is called molding box का सिर्ज भाग dash कहलाता है तो क्या कहलाता है इसका सिर्टर होगा option number यानि की drag कहलाता है question number 28 filling material used in braging is called dash braging के परियुक्त होने वाला filler material dash कहलाता है तो किसे हम लोग क्या कहते हैं इसका answer होगा solder चीक इसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों इसे हम लोग solder कहते हैं question number 29 को देखते है which of the following hand tool is used for holding hot and cold workpiece निमलिकित में से कौन से हस्तोजार गरम और ठंडे workpiece को पकड़ने हे तूप परियुक्त किया जाता है तो इसका सही उत्तर होगा option number 8 यानि की clamps question number 30 देखेंगे which of the following cylinder is painted black निमलिकित में से कौन से cylinder काले रंग की प्रेलतिले पी किया जाता है इसका सही उत्तर होगा option number 8 यानि acetylene gas cylinder तो दोस्तों यहां हमने आज practice से two को discuss किया इस वीडियो में उम्मीद करेंगे कि यह वीडियो आपके लिए helpful होगी और इसी तरह की वीडियो आप आगी देखना चाते हैं तो हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बैल आइकन को कर ले प्रेस और दोस्तों इस तरह कि वीडियो को अगर आप लोग discussion form में देखना चाते हैं तो मैं बहुत जल्द life classes भी लाने वाना हो ड्राशन मेकनिकल ट्रेट के लिए चैनल के साथ बने रहे धन्यवाद